हेलो बच्चों, आज क्लास 11th का एक topic chapter two relation and function, संबंध और फलन के बारे में बात करने जा रहे हैं। देखिए चैप्टर ये एक्सरसाइज है 2.3, 2.1, 2.2 और फिर 2.3। 2.1 के पहले जब चैप्टर 1 में चलते हैं और बार बार हम चैप्टर 1 से ही होकर के आ रहे हैं। जो एक्सरसाइज हम पढ़ाते हैं वो चैप्टर 1 से स्टार्ट करते हैं। देखो सेट थ्योरी पढ़ाई गई थी। सेट थ्योरी में कहा गया था कि एलिमेंट्स का ऑर्डर, एलिमेंट लिखने हैं किसी भी ऑर्डर में लिखिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर जब 2.1 पढ़ाया गया तो वहां पढ़ाया गया ऑर्डर्ड पेयर, क्रमित युग्म। कहा गया भाई ऑर्डर चेंज करने से फर्क तो पड़ता है, अगर एक पॉइंट का कोऑर्डिनेट वन कामा टू है और एक का टू कामा वन है तो दोनों पॉइंट सेम नहीं होते, अलग अलग होते हैं। तो मैंने ऑर्डर में लिखना शुरू किया। जब ऑर्डर में लिखना शुरू किया तो ये हुआ भाई ऑर्डर में लिख रहे हो तो इनमें रिलेशन होगा, ये इससे छोटा होगा, ये इससे बड़ा होगा, इसका सम 3 होगा। तो हमने संबंध पढ़ा, रिलेशन पढ़ा, उसके लिए 2.2 पढ़ाई गई। अब आते हैं function. यहां पर function है, बहुत ध्यान से समझिएगा। यहां पर हल्का फुल्का function को टच किया गया है और ट्वेल्थ क्लास में function का पूरा बाबा दादा पूरे उसके खानदान एकदम से प्रकट होकर के आ गया है, तांडव करने लगा है। तो यहां से अगर आपका बेसिक गड़बड़ हो जाएगा तो दिक्कत आएगी। जरा समझिएगा, अगर ए से बी में एक सेट ए है और एक सेट बी है, इसमें कोई रिलेशन है, F such that A to B relation है, संबंध है। तो हमने बताया था कि माने ये सेट ए है, ये सेट बी है, इसके एलिमेंट 1 2 3 4 हैं, इसके ए बी सी डी हैं, ई है, इसके सभी एलिमेंट को domain कहलाते हैं। हिंदी में कभी-कभी को domain लिख करके आता है, हिंदी में कहते हैं सहप्रांत। मतलब वन ए से जुड़ा हुआ है, वन बी से जुड़ा हुआ है, टू ए से जुड़ा हुआ है, टू सी से जुड़ा हुआ है, थ्री सी से जुड़ा हुआ है और फोर किसी से नहीं जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो इसके जो एलिमेंट इससे जुड़े हैं, जो जुड़े हैं वो domain कहलाएंगे, हिंदी में इसको कहेंगे प्रांत। और इसके जो एलिमेंट जुड़े हैं कोडोमेन के <coughs> उन्हें हम कहेंगे Range, <coughs> उसे कहेंगे परिसर। ये कंसेप्ट था रिलेशन का। Function is a type of relation. एक रिलेशन कुछ कंडीशन के साथ अगर दिया होता है तो उसको हम function कहते हैं, उसको हम फलन कहते हैं। फलन का मतलब होता है कि वो संबंध जो कुछ कंडीशंस के साथ हो, कि भाई ये कंडीशन फॉलो करेगा तब ये function कहलाएगा। जरा ध्यान से समझिएगा, अगर बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा तो बहुत आसान होगा। देखिए ए से बी में संबंध है, ए के एलिमेंट ये है और बी के एलिमेंट ये है। सावधान, ध्यान से देखिएगा, ए के सभी एलिमेंट domain कहलाते हैं, सभी एलिमेंट। रिलेशन में भी हमने क्या बताया कि ए के वो एलिमेंट जो इससे रिलेट करते हैं, लेकिन चूंकि यहां कोई एलिमेंट छूटेगा ही नहीं, रिलेट करना ही पड़ेगा, तो इसके सभी एलिमेंट domain कहलाते हैं, यानी प्रांत कहलाते हैं। बार बार हिंदी नहीं लिखेंगे। इसके सभी एलिमेंट को domain कहलाते हैं। ठीक है, अब जरा समझिए, अगर यहां ये ए है, ये बी है, अगर ये एलिमेंट वन टू थ्री फोर है, ये A B C D E F है। देखो ध्यान से, अगर वन ए से जुड़ा हुआ है तो लिखा क्या जाएगा, वन ए। देखिए अब एक मान लेते हैं एक शीशा रखा हुआ है, मान लेते हैं शीशा है नहीं वैसे, तो वन जब इधर से देखेगा शीशे में तो उसको अपनी इमेज दिखाई पड़ेगी ए, तो हम कहेंगे A is the image of one. क्या पढ़ा जाता है कि A is image of one, image of one. अब हिंदी में इमेज आप जानते हैं कि ए वन का प्रतिबिंब है, और लिखा क्या जाएगा, F one is equal to A, F one is equal to A लिखा जाता है, F one is equal to A. तरीका देखिए लिखने का। अब, अब सबसे समझिएगा, आप खड़े हैं शीशे के सामने, वन खड़ा है शीशे के सामने, तो क्या वन के दो इमेज बन सकते हैं? अगर शीशे के सामने आप खड़े हो जाओ तो क्या आपकी दो इमेज बन सकती है? नहीं, यानी वन का बी इमेज नहीं हो सकता। अगर ये है तो this is not function. पहली कंडीशन। रिलेशन में हो सकता है, रिलेशन में हो सकता है कि इसके इनके भी फूफा है, ये इनके भी फूफा है, इनके वो हो सकता है। Function कहता जी नहीं, domain के एक एलिमेंट के दो इमेज नहीं होने चाहिए, पहली कंडीशन। हाँ, दो लोग एक शीशे में देख सकते हैं तो दो की एक इमेज हो सकती है, एक की दो इमेज नहीं हो सकती, पहली कंडीशन है, समझिएगा। और इधर सबके कुछ न कुछ इमेज बनने चाहिए, इधर कोई छूटना नहीं चाहिए। बस इतनी कंडीशन है कि इसमें एक एलिमेंट के दो इमेज नहीं होने चाहिए, एक एलिमेंट के दो इमेज नहीं होने चाहिए, पहली चीज। और दूसरी चीज ये है कि इधर कोई एलिमेंट छूटना नहीं चाहिए। अब समझिएगा, बी के सभी एलिमेंट क्या है, कोडोमेन कहलाते हैं, और बी के वो एलिमेंट जो इसके साथ रिलेट कर रहे हैं, ए, सी और डी, इन्हें कहेंगे परिसर, इन्हें Range कहेंगे। ठीक है, तो यहां पर यह तो हो गया कि function है कि नहीं, कैसे चेक करेंगे। अब एक चीज आएगी यहां पर domain और एक आएगी Range. अब domain क्या होता है समझ, मैं कोडोमेन की बात नहीं करूंगा, जो रिश्तेदार हैं उन्हीं की बात करूंगा। ठीक है, जरा जब domain की हम बात करेंगे जरा सावधानी से सुनिएगा। Domain की बात करेंगे तो अगर मैं कहूं कि f such that A to B, अगर ए के एलिमेंट का नाम x दे दें और y के एलिमेंट का नाम, b के एलिमेंट का नाम y दे दें, तो हम कहेंगे y बराबर fx। देखो a के एलिमेंट x, तो a one था तो हम यहां f1 लिखते थे, यहां y लिखते थे, y मतलब a, ये लिखा था हमने। तो x क्या कहलाएगा? Domain, ये क्या कहलाएगा? Range, जो जुड़े हुए हैं पूरे तो कोडोमेन है। अब domain आपसे कहा जाएगा x की वो वैल्यू, x की वो वैल्यू जिसके लिए y defined हो, यानी अगर if y is the function of x, अगर y x का function हो, function का मतलब फलन हो, फलन का मतलब जो कंडीशंस बताई वो फॉलो कर रहा हो, if y is the function of x then the value of x, the value of x for which y is defined, y is defined, y बोले तो fx is defined, y का मतलब fx is defined, defined का मतलब यानी x का वो मान जिसके लिए y परिभाषित हो। डिफाइंड का मतलब क्या होता है? देखिए x की कोई ऐसी वैल्यू ना रखिएगा कि y under root में निगेटिव आ जाए, डिफाइंड नहीं होगा क्योंकि इमेजनरी हो जाएगा। और x की कोई ऐसी वैल्यू ना रखिएगा कि y infinite आ जाए। इन दो चीजों से आपको बचना है कि y इनफाइनाइट ना हो क्योंकि डिफाइंड नहीं है। मेरी ताकत इनफाइनाइट है, अनंत है, मेरा नॉलेज इनफाइनाइट है, हमको इतना आता है, इतना आता है, किसी को आता ही नहीं है, ये डिफाइंड नहीं है, ये नहीं हो सकता, संभव नहीं है, ठीक है। तो ये चीज नहीं आनी चाहिए, तो ये domain होता है, ठीक। उधर से आइए, y की वो वैल्यू, देखिए x की वो वैल्यू जिसके लिए y defined हो, तो उधर की जो वैल्यू मिलेगी आपको वो Range होगा। जब कोई क्वेश्चन आएगा तब हम बात करेंगे, अभी function के बारे में बात करते हैं, जैसे जैसे क्वेश्चन आगे बढ़ेगा हम समझाते जाएंगे, जरा समझने की कोशिश करिएगा। टफ नहीं है लेकिन इतना आसान भी नहीं है कि आपने बस देखा और आ गया। ये मॉडर्न अलजेब्रा है, टेक्निकल होती है, जरा समझिएगा। एक्सरसाइज 2.3 NCERT के हम डिस्कस करने जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन उठाइए, किताब सबके पास होगी, जिनके पास अभी ना खरीदी हो वे नेट से डाउनलोड कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारी उसमें बुक्स पड़ी होंगी NCERT की। जरा समझिएगा। पहला क्वेश्चन इन्होंने कहा है कि which of the following are function, give reason, if it is a function determine its domain and range. पहले तो function बताना है कि function है कि नहीं है। देखो ध्यान से कैसा बोला इन्होंने। पहला क्वेश्चन है कि ये function है कि नहीं है, एक्सरसाइज है 2.3। देखिए एक, एक रिलेशन है, एक ऑर्डर पेयर है two comma one, five comma one, eight comma one, eleven comma one, fourteen comma one, seventeen comma one, ये function है कि नहीं, पहले ये बताइए आप। देखो ध्यान से, मैं ऐसा करता हूं कि इस प्रकार से एक domain बना लेता हूं, ये एक ए बना लेता हूं, ये बी बना लेता हूं समझाने के लिए। पहला एलिमेंट पहले लिखा हुआ है, बाद वाला यहां लिखा हुआ है। दो पांच आठ ग्यारह चौदह सत्रह, दो पांच आठ ग्यारह चौदह सत्रह, और यहां वन है, टू वन से जुड़ा हुआ है, फाइव वन से जुड़ा हुआ है, एट वन से जुड़ा हुआ है, इलेवन वन से जुड़ा हुआ है, फोर्टीन वन से जुड़ा हुआ है, सेवनटीन वन से जुड़ा हुआ है। क्या इधर कोई एलिमेंट छूटा? नहीं छूटा। क्या किसी एक एलिमेंट के दो इमेज है? नहीं है। वन टू का एक ही इमेज है, फाइव का एक ही इमेज है, यानी every element of domain has distinct image. Domain के हर एलिमेंट की एक अद्वितीय इमेज होनी चाहिए। It is a function. आप लिखेंगे इट इज अ function. क्यों? क्योंकि each element of domain, reason क्या है? Each element of domain has have distinct image, has लिखेगा, हैज डिस्टिंक्ट इमेज, अलग अलग इमेज है। आप लिखेंगे कि domain के प्रत्येक अवयव की अलग इमेज है। नहीं सॉरी, ये तो लैंग्वेज उल्टी हो जाएगी, बिकॉज नहीं सॉरी, ये तो एक ही इमेज हो रही है, एक की दो नहीं होनी चाहिए। It is a function because no element of domain has two images, two images, क्योंकि domain के किसी भी एलिमेंट के पास दो इमेज नहीं है, इसलिए ये function है। अब क्या कह रहे हैं, domain निकालो, इसका domain क्या होगा? ये domain हो जाएगा टू फाइव एट, तो domain हो गया two five eight eleven fourteen seventeen. और कह रहे हैं इसका range निकालो, तो range क्या हो जाएगा? केवल वन हो जाएगा, ये प्रांत ये परिसर। तो ये आपका function था। सेकेंड क्वेश्चन देखिएगा इसका, सेकेंड क्वेश्चन में कह रहे हैं, सेकेंड पार्ट इसका देखिएगा, इसी का सेकेंड पार्ट है, टू वन टू वन एक ऑर्डर पेयर है, फोर टू दूसरा ऑर्डर पेयर है, six three eight four ten five twelve six fourteen seven. देखिए ये आपने ए बनाया, ये आपने बी बनाया। पहले ए के एलिमेंट लिखिए, यहाँ पर पहले वाले एलिमेंट दो, दो चार छः आठ ये लिखिएगा, दो चार छः आठ दस बारह फोर्टीन। इधर one two three four five six seven, one two three four five six seven. Two जुड़ा है वन से, फोर जुड़ा है टू से, सिक्स जुड़ा है थ्री से, एट जुड़ा है फोर से, टेन जुड़ा है फाइव से, ट्वेल्व जुड़ा है सिक्स से, फोर्टीन जुड़ा है सेवन से। अब बताइए क्या इधर कोई एलिमेंट छूटा? नहीं छूटा। क्या किसी एक एलिमेंट के दो इमेज हैं? नहीं है, इसके दो इमेज नहीं है, सिंगल इमेज है। हाँ, दो के एक इमेज हो सकते हैं। तो ये function है, yes it is a function, reason वही लिखेंगे। Domain क्या होगा इसका, two four six eight ten fourteen, और ये Range हो जाएगा इसका, ठीक है। तीसरा पार्ट देखिए इसका क्या कह रहा है। तीसरा पार्ट कह रहा है कि one three one five two five. तीसरा पार्ट है one three one five two five. पहले इसको आपने इस प्रकार से मैप बनाइए, इसका रे डायग्राम कहते हैं। One two three five, one three से जुड़ा हुआ है, वन फाइव से जुड़ा हुआ है, टू फाइव जुड़ा हुआ है। अब ये function है, ये नहीं है, because one has two images, one की दो इमेज है जो कि function के नियम के विपरीत में है, इसलिए ये function नहीं होगा। तो ये आपका पहला क्वेश्चन है। अब जरा सेकंड क्वेश्चन समझिएगा। अब domain और Range को समझाने की बात आती है। थोड़ा टफ माना जाता है domain क्योंकि समझ में नहीं आता है, थोड़ा टेक्निकल है, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि समझ में आ जाए। Find the domain and range of the following. पहला पार्ट ये है, सेकंड क्वेश्चन का पहला पार्ट है f x is equal to जिसको y कहते हैं आप, f x is equal to mod x minus. देखो अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया कि होता क्या है कि a से b के बीच में एक रिलेशन है, वो टाइप ऑफ function कहलाता है f। भाई उन्होंने कहा ये इसके रिश्तेदार हैं, ठीक है, कौन से रिश्तेदार इनकी है? बोले ये इनके फूफा है। एक पर्टिकुलर रिलेशन हो गया, उसको function कहते हैं। Function की कुछ कंडीशंस होती हैं, इधर के एलिमेंट को x कहते हैं, इधर के एलिमेंट को y कहते हैं। Function का नाम f दिया गया है, तो y बराबर क्या लिखा जाता है? Fx। X domain कहलाता है, y जो जुड़ा हुआ है वो Range कहलाता है। तो x की वैल्यू वो जिस पर y defined हो, x कोई ऐसा न रख दो कि y root में निगेटिव आ जाए, x कोई ऐसा न रख दो कि इनफाइनाइट आ जाए। तो x की वो वैल्यू जिसके लिए y defined हो वो domain कहलाता है, और y की जो वैल्यू मिलती है उससे x की वो वैल्यू रखने से y जो मिला, y जो मिला वो Range कहलाता है। समझ में बात? अब जरा देखिए पहला part y is equal to mod x, पहले हम domain निकालने जा रहे हैं, जरा समझने की कोशिश करिएगा। देखिए x को आप क्या रखें कि y defined हो, कुछ भी रख दीजिए आप, वन रखोगे तब माइनस वन आएगा, टू रखोगे वन बाई टू, कुछ भी रख दीजिए x को, y आपको मिलता रहेगा। X को हमने क्या कहा, x कहीं ऐसा न रख दो कि रूट में निगेटिव आ जाए, रूट है नहीं यहां पर। X कहीं ऐसा ना रख दो कि ये इनफाइनाइट हो जाए, तो इनफाइनाइट यहां पर है नहीं, तो यानी कि domain क्या होगा, ऑल रियल नंबर, पहली चीज। सेकंड चीज, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी, लेकिन इन्फिनिटी नहीं रखेंगे तो ओपन इंटरवल ऐसे लिखा जाता है। ओपन का मतलब होता है कि हम बाउंड्री वाले एलिमेंट नहीं लिख रहे हैं। अब जरा Range समझिएगा, Range जरा समझने की कोशिश करिएगा। देखिए आप x को कुछ भी रखें, जो y मिलेगा वो Range होता है। हमने क्या कहा, x की वैल्यू रखने पर जो y मिलता है वो Range मिलता है। X को आपने रियल नंबर रखा, अब रियल नंबर चाहे पॉजिटिव रखो, मॉड तो हमेशा प्लस होगा, लेकिन बाहर लगा हुआ है माइनस, तो हमेशा निगेटिव वैल्यू आएगी। और कम से कम कौन सी वैल्यू आएगी, जीरो, और जीरो से लेकर के minus one, minus two, minus one point infinity आएगी, तो Range क्या होगी, माइनस इन्फिनिटी से लेकर के जीरो, जीरो आ सकती है, इसलिए यहां पर रेक्टेंगुलर ब्रैकेट ये क्लोज इंटरवल होता है और इन्फिनिटी नहीं आएगी, इसलिए इसको ओपन इंटरवल। ओपन का मतलब होता है बाउंड्री के एलिमेंट नहीं लिखने हैं, और ये क्लोज होता है, इसमें बाउंड्री के एलिमेंट काउंट किए जाते हैं। तो ये पहले पार्ट का domain एंड Range हो गया। अब जरा सेकेंड पार्ट समझने की कोशिश करिएगा। हमने क्या कहा, x की वो वैल्यू जिसके लिए y defined हो उसको domain कहते हैं, और जो y की वैल्यू ऐसी जिसके लिए x defined हो, जो y मिलेगी वो Range कहलाती है। जरा देखिए सेकेंड पार्ट इसका क्या कह रहा है।
जिसको y कह रहे हैं, f x is equal to under root nine minus x square. समझने की कोशिश करिएगा, हम domain निकालने जा रहे हैं फॉर domain. देखिए हमने क्या कहा, x की वो वैल्यू जिसके लिए y defined हो। अब ये रूट के अंदर आ गया। हमने क्या कहा कि भाई x कुछ ऐसा मत रख दो कि रूट में निगेटिव आ जाए, x कुछ ऐसा मत रखो कि y infinity आ जाए। तो इन्फिनिटी आने का तो चांस नहीं है कि क्योंकि वन अपान नहीं लिखा हुआ है। तो domain के लिए जो रूट के अंदर की चीज है वो greater or equal to zero होना चाहिए, यानी ग्रेटर देन जीरो हो या लेस देन जीरो हो। ठीक, अगर आप चूंकि निगेटिव है तो इसको माइनस से मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा x square minus nine is less or equal to zero. अब x की वैल्यू निकालो जो इसको सेटिस्फाई करे। इसका तरीका देखिए क्या होता है, इसके फैक्टर कर दो x प्लस थ्री और x minus three is less or equal to zero. देखिए वैसे तो बहुत सारे मेथड्स हैं इनइक्वलिटी सॉल्व करने के, लेकिन अब इनइक्वलिटी सॉल्व आप कर लेते नहीं कर लेते मुझे नहीं मालूम। अब करेंगे क्या, आप एक नंबर लाइन बना दो, बना दिया, ठीक। जब आप x माइनस थ्री जीरो करोगे, इसको जीरो कर दो तो x की वैल्यू क्या आएगी, थ्री, यानी x की वैल्यू थ्री, यहां पर वैल्यू जो आएगी थ्री पे ये जीरो आएगा। ठीक, जब x को रखोगे माइनस थ्री तो यहां पर जीरो आएगी वैल्यू। ठीक, अब ऐसा करो थ्री से ऊपर वैल्यू कोई रख उठाओ, कोई थ्री से ऊपर वैल्यू उठाइए, कोई वैल्यू उठा लीजिए, थ्री से ऊपर मैंने फोर उठा लिया, यहां फोर रखो तो यहां आएगा four minus three, sorry four plus three, और यहां आएगा फोर माइनस थ्री, तो ये आएगा सेवन इंटू वन। ये वैल्यू पॉजिटिव आ रही है, निगेटिव आ रही है, यानी इधर की वैल्यू कैसी आएंगी, पॉजिटिव। यानी अगर थ्री से बड़ी वैल्यू आप यहां रखते हो तो वैल्यू कैसी आएंगी, पॉजिटिव। ठीक, अब जरा इसके बीच की एक वैल्यू उठाओ, उठाया आपने, उठाया यहां जीरो उठा लीजिए, जीरो रखो यहां पर, तो जब जीरो रखोगे तो क्या आएगा, three into minus three minus nine, ये वैल्यू कैसी आएगी, निगेटिव। ठीक, अब इसके पहले की एक वैल्यू उठाओ, माइनस फोर उठा लो, यहां रखो minus four plus three, minus four minus three, यानी minus one into minus seven, यानी कि प्लस का सेवन, ये वैल्यू पॉजिटिव आएगी। यानी यहां से लेकर के इनफाइनाइट तक वैल्यू पॉजिटिव रहेगी, यहां से लेकर के माइनस इनफाइनाइट तक वैल्यू पॉजिटिव रहेगी, और इसके इसके बीच वैल्यू निगेटिव आ रही है। अब जरा समझिएगा आप domain कैसे निकालेंगे, सावधान। देखो आपको x की ऐसी वैल्यू चाहिए कि ये multiply less or equal to zero हो, निगेटिव हो, जीरो भी हो सकता है, तो यानी यहां तो निगेटिव आ रहा है ना, तो यहां से यहां तक ही domain हो सकता है।
और जीरो भी हो सकता है, इसलिए थ्री भी लेंगे और माइनस थ्री भी लेंगे। तो domain क्या आएगा, जो domain आएगा वो माइनस थ्री से लेकर के थ्री क्लोज इंटरवल, बंद अंतराल। समझ में आ गई होगी आपकी domain वाली बात। अब जरा को domain की बात कर, सॉरी Range के बारे में बात करते हैं, वो थोड़ा सा टेक्निकल होता है। Range की वैल्यू देखिएगा, हमने क्या कहा, देखिए जब domain निकाल रहे थे तो ये x था, ये y था, y is the function of x था, x के पास खड़े थे और x को देख रहे थे, x से y निकाल रहे थे। तो y की हम कहेंगे x के ये कौन, y, x के कौन, ये, x के कौन, ये। तो मैं y का जो रिलेशन दे रहा था, y का जो परिचय दे रहा था, वो x के टर्म में लिख दे रहा था, है ना, इसलिए मैं y का मान x के टर्म में लिख रहा था। अभी क्या होगा, हमको y निकालना है तो हम y के पास खड़े होंगे, y से पूछे ये तुम्हारे कौन, ये तुम्हारे कौन, तो हमें अब x की वैल्यू y के टर्म में लिखनी पड़ेगी, क्योंकि y का जो परिचय है वो x के टर्म में आना चाहिए, क्योंकि हमको y का मान निकालना है। अब y की वो वैल्यू जो x, जिसके लिए x defined हो, ठीक है, तो आप x की वैल्यू निकालो y के टर्म में। अभी तक y की वैल्यू थी x के टर्म में, क्योंकि हमको y निकालना है। अब देखिए ध्यान से, y is equal to क्या होता है, under root nine minus x square, squaring both side कर दो, y square is equal to nine minus x square, x square इधर ले आओ तो x square is equal to nine minus y square, x is equal to under root nine minus y square. Y की वो वैल्यू जिसके लिए x defined हो, तो आप देख रहे हैं कि nine minus y square should be greater or equal to zero, negative नहीं हो सकता, ठीक है। यहां रखो थ्री, अब माइनस कॉमन बदलो, three minus y three plus y, हम ऐसे लिख रहे हैं। नंबर लाइन बना लो, बना लिया आपने। जब यहां के रखोगे जीरो तो यहां थ्री आएगा, यहां माइनस थ्री आएगा। एक बार थ्री से बड़ी वैल्यू यहां रखो, रखा वैल्यू आपने थ्री से बड़ी, फोर रख दीजिए, तो यहां क्या आएगा, थ्री माइनस फोर और थ्री प्लस फोर, तो ये निगेटिव ये पॉजिटिव, यानी ये वैल्यू कैसी आएगी यहां पर, निगेटिव आएगी। आ गया होगा समझ में। एक बार माइनस थ्री से छोटी रखो, माइनस फोर रखो, तो जब माइनस फोर रखेंगे तो यहां आएगा थ्री माइनस यानी प्लस फोर, ये थ्री माइनस फोर, तभी यहां भी निगेटिव आएगा। एक बार रख दो जीरो तो यहां पॉजिटिव आएगी वैल्यू। अब जरा समझने की कोशिश करिएगा, आपको यहां पर दिख रहा होगा कि माइनस थ्री से थ्री के बीच, क्योंकि आपको कैसी वैल्यू चाहिए, पॉजिटिव, माइनस थ्री से थ्री के बीच में आपको Range दिख रही है।
यानी ये Range कैसे दिख रही है, माइनस थ्री से थ्री के बीच में दिख रही है। लेकिन देखिए ये रूट के अंदर x था ना, x can not be negative, sorry y negative नहीं हो सकता यहां पर, यानी कि आपका माइनस नहीं हो सकता है। जीरो से थ्री आप लिखेंगे, क्योंकि यहां लिखेंगे कि y जो होगा, y can not be negative, y negative नहीं हो सकता, तो यानी कि Range आपकी क्या निकलेगी, जीरो से लेकर के थ्री के बीच में ये Range होगी। यानी कि y एक तो निगेटिव नहीं हो सकता पहली चीज, तो माइनस तो हो नहीं सकता, तो आपको माइनस थ्री से थ्री और जीरो से थ्री के बीच का कॉमन पोर्शन आपको लेना पड़ेगा, इसलिए ये domain जो Range निकलेगी वो जीरो से थ्री के बीच निकलेगी। तो ये ये वाला पार्ट हो गया। इसके बाद अगला पार्ट देखते हैं, थर्ड क्वेश्चन देखिएगा जरा ध्यान से। अभी डिटेल में आपको इंटर्न पढ़ाया जाएगा, यहाँ बहुत हल्का फुल्का आपको, अ, function का परिचय दिया गया है, इसलिए ज़्यादा इसमें दिमाग लगाने की जरूरत है। अभी हम आर डी शर्मा डिस्कस करेंगे तो उसमें function के बारे में बहुत डिटेल में है, थोड़ा इलेवेंथ में भी डिटेल है, क्योंकि NCERT में तो आप जानते हैं क्या दिक्कत है। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है कि function एफ एक्स की वैल्यू दी हुई है टू एक्स माइनस थ्री। हमेशा ध्यान रखिएगा x इधर रहा होगा और टू एक्स माइनस थ्री उधर रहा होगा। तो कह रहे हैं आप एफ जीरो निकालो, पहला पार्ट आपसे कह रहे हैं एफ जीरो निकालो, एक्स को रख दो जीरो, तो two into zero minus three value क्या आएगी, माइनस थ्री। फिर सेकेंड पार्ट आपसे कह रहे हैं कि एफ सेवन निकालो, तो एक्स को सेवन रख दो, सेवन टू जा फोर्टीन माइनस थ्री यानी कि इलेवन। और थर्ड पार्ट आपसे कह रहे हैं एफ माइनस थ्री निकालो, एक्स फोर को माइनस थ्री, तो माइनस का सिक्स माइनस थ्री वैल्यू क्या आएगी, माइनस का नाइन। क्वेश्चन फोर देखिए, A function t which maps temperature in degree Celsius into temperature in Fahrenheit, मतलब डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट, आपने टेम्परेचर सुने होंगे केल्विन, फ़ारेनहाइट, डिग्री सेंटीग्रेड, इसको सेल्सियस कहते हैं। उनमें रिलेशन दिया है टी जो कि सेल्सियस का function है, वो दिया है nine C upon five minus plus thirty two. ये फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में रिलेशन है, तो कह रहे हैं find T zero, T zero निकालो, यानी सी का मान जीरो कर दो तो क्या आएगी, बत्तीस वैल्यू आएगी। फिर कहते हैं टी ट्वेंटी एट निकालिए, टी ट्वेंटी एट निकालिए, टी को रख, सी को रख दो twenty eight, nine into twenty eight upon five plus thirty two, इसको सॉल्व करेंगे अपने आप, ये फोर हंड्रेड ट्वेल्व अपान फाइव आएगा। फिर कह रहे हैं कि टी माइनस टेन निकालिए, सी को रख दो माइनस टेन, तो minus ninety upon five plus thirty two, तो ये वैल्यू आई है आपकी फोर्टीन। जरा फोर्थ पार्ट समझिएगा, लैंग्वेज थोड़ी चेंज है। देखिए फोर्थ पार्ट क्या कह रहा है। अभी अगला क्वेश्चन फिर domain Range का है, उसमें समझाने की कोशिश करेंगे, समझ में आ जाना चाहिए, वैसे टफ नहीं है लेकिन थोड़ा सा दिमाग तो लगाना पड़ेगा। ये कह रहे हैं कि for what value of C TC बराबर 212, मतलब टीसी क्या दिया हुआ है, टीसी का रिलेशन वो दिया है नाइन सी अपॉन फाइव। अब कहते हैं टीसी 212 है, यानी कि nine C upon five five plus thirty two बराबर टू हंड्रेड ट्वेल्व। तो यहां सी का मान निकाल लो, तो nine C upon five is equal to two hundred twelve minus thirty two. तो इसको माइनस करोगे, 212 में 32 करोगे तो यहाँ जीरो आएगा, और 11 में 9 गया, 9, 11 में 3 गया तो 8 3 11 आएगा, और ये आएगा आपका 180, 180 आएगा। तो जब सी का मान निकालोगे तो 5 से मल्टीप्लाई होगा, 9 से डिवाइड होगा, नौ दूनी अठारह, बीस इंटू फाइव, तो वैल्यू क्या आएगी 100। ये फोर्थ क्वेश्चन है। फिफ्थ में फिर Range और domain के बारे में बात कर रहे हैं, फाइंड द Range. अब थोड़ा सावधान फिर हो जाइए, थोड़ा समझ लीजिएगा, मैं domain भी बता दूंगा, Range भी बता दूंगा। दोबारा पूछ आपसे Range रहा है केवल, देखिए ध्यान से। हमने domain Range में क्या बताया, इधर से उधर रिलेशन है, इधर को x कहते हैं, उधर को y कहते हैं। X की वैल्यू जो निकलती है वो domain होती है, और x की वैल्यू के करस्पॉन्डिंग जो y निकलता है उधर, जो y निकल सकता है वो Range होता है। X की वैल्यू पर जो y निकला है, जो जो y निकला है, तो x का जो मान रख रहे हैं वो तो domain है, उससे जो y मिल रहा है वो Range है। उसी के बारे में आपसे बात कर रहे हैं कि Range निकालिए। देखिए पहला पार्ट क्या कह रहे हैं, फिफ्थ क्वेश्चन है फाइंड द Range, यानी कि आपको यहां पर परिसर के बारे में बात कर रहे हैं। पहला पार्ट है एफ एक्स बराबर f x is equal to two x two minus three x, two minus three x, जहां x belongs to real number, पहली बात कह रहे हैं, और x ग्रेटर देन जीरो है, x जीरो से बड़ा है। हमने अभी क्या कहा कि x के मान पर रखने पर जो y मिले, ये क्या है, यही y है ना, x के मान रखने पर जो y मिले वो Range. अब मैं मेथड चेंज कर रहा हूं, देखिए इसके मान पर जो y मिले वो Range. आपसे कहा x ग्रेटर देन जीरो, ठीक, यहां पर थ्री एक्स है, थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो three x greater than zero. फिर आपको चाहिए माइनस का थ्री एक्स, माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया तो जब माइनस से मल्टीप्लाई करते हो तो ये साइन बदल जाता है, लेस देन जीरो।
फिर आपको टू प्लस करना है, दोनों में टू प्लस कर दिया तो क्या आया, two minus three x is less than two. ये एक्चुअल में क्या है, y, actual में क्या है, एफ एक्स, यानी f x is less than zero, और जो एफ एक्स मिलता, सॉरी लेस देन टू, जो एफ एक्स मिलता है वही तो Range होता है। एक्स के मान रख, रखने पर जो एफ एक्स मिले वही तो Range है, तो यही Range है। क्या है, less than two, real number, less than two मतलब टू से छोटा one point nine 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 से लेकर के और माइनस इन्फिनिटी तक। तो Range क्या हो जाएगी यहां पर, यहां Range होगी टू से लेकर के माइनस इन्फिनिटी। माइनस लेना नहीं है, ओपन टू भी लेना नहीं है क्योंकि इक्वल टू लिखा नहीं है इसमें है, तो ये आपका हो जाएगा Range. समझ में आ गई होगी बात। अगला पार्ट देखिए, फिफ्थ का सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है आपसे, देखिए सेकेंड पार्ट कह रहा है f x is equal to x square plus two. F x जिसको कि वाई कहते हैं is equal to x square plus two, where x belongs to real number. X जो है वो रियल नंबर है। तो आप बताइए इसका domain क्या होगा, जरा समझिएगा। आप x को पकड़िए, आप कोई भी रियल नंबर रखिए, उसका स्क्वायर करने पर कभी निगेटिव तो आएगा नहीं। तो पहली कंडीशन हो गई कि x square will always be greater equal to zero, ये हमेशा जीरो से बड़ा होगा, जीरो हो सकता है, ठीक है। और अगर टू प्लस कर दें दोनों तरफ तो ग्रेटर इक्वल टू टू हो जाएगा। यही आपका एफ एक्स है, यानी f x is greater or equal to two. हमने क्या कहा, एक्स के रखने पर जो एफ एक्स मिलता है वही Range होता है। टू से बड़ा कहां तक, इनफाइनाइट तक। तो जो Range आपकी निकलेगी, जो परिसर आपका निकलेगा वो टू से लेकर के इनफाइनाइट तक। इनफाइनाइट लेना नहीं है, टू लेना है क्योंकि इक्वल टू लगा है, इसलिए क्लोज इंटरवल ये हो गया जाकर के। थर्ड पार्ट देखिए, एफ एक्स बराबर एक्स, थर्ड है एफ एक्स बराबर x, where x belong to real number. आप एक्स को कुछ भी रखो वही एफ एक्स मिल जाना है। जब एक्स रियल होगा तो Range भी क्या होगी, वो भी रियल हो जाएगी। तो ये इस एक्सरसाइज का कंसेप्ट है, ये आपका function है। बहुत बेसिक बताया गया है, क्लास ट्वेल्थ में बहुत समझ, समझ गए होंगे कितना खतरनाक वहां पर आप ये इसका रूप लेगा, तो आप समझ सकते हैं। जब ट्वेल्थ आएगा तब बताया जाएगा। ओके, तब तक करिएगा, खुश रहिएगा, थोड़ा सा हैप्पी फील करिएगा, क्योंकि यहाँ हैप्पी फील ही किया जा सकता है। अब इसको पढ़ने वालों को हैप्पी होते नहीं है, बहुत टफ उनको फील होता है, होता नहीं है, उनको फील बड़ा अजीब होता है, अरे क्या है, तो ऐसा होता है। Okay, thank you.